Hello everyone, welcome to Ravi Aditi classes. Friends, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे टॉप 50 general knowledge questions को। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं आपके सारे एग्जाम्स के लिए। और फ्रेंड्स, ये इसका सेट 13 है। आपको जो इसकी प्रीवियस सेट है हमारे चैनल में अपलोडेड मिलेंगे, तो उनको भी जाके आप ज़रूर देखिएगा। इस सीरीज़ में मैंने आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को कवर किया है। फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे सारे क्वेश्चन सेलेक्टेड और मोस्ट इंपॉर्टेंट लिए हैं। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल रहने वाला है। तो बिना देर के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आपका पहला क्वेश्चन है, देखिए, who were the first king to issue gold coins in India. तो भारत में सोने के सिक्के जारी करने वाले पहले राजा कौन थे? थे इंडो ग्रीक्स। तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन है आपका, एपिग्राफी मीन्स पुरालेख का अर्थ क्या होता है? तो एपिग्राफी का मीनिंग होता है द स्टडी ऑफ इंस्क्रिप्शंस, इसे कहा जाता है एपिग्राफी। काफ़ी इंपॉर्टेंट है। साथ में बात करें यहाँ पर द स्टडी ऑफ कॉइन क्या कहा जाता है, तो इसे कहा जाता है न्यूमिस्मैटिक्स। ओके, तो न्यूमिस्मैटिक्स होता है द स्टडी ऑफ कॉइन्स। ये भी आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। फ्रेंड्स, एक और होता है कार्टोग्राफी, ये भी एग्जाम में काफ़ी ज़्यादा पूछा जाता है। ओके, अगला क्वेश्चन है आपका, the Saka era commencing from A D seventy eight was founded by. Seventy eight ईस्वी से प्रारंभ होने वाला शक युग की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तो साका एरा को फाउंड किया गया था कनिष्क के द्वारा। तो ऑप्शन नंबर ए हो जाता है इसका करेक्ट आंसर। फ्रेंड्स, बात करते हैं कनिष्क के बारे में। इन्हें जाना जाता था सेकंड अशोका के नाम से। तो मैंने आपको इनके बारे में प्रीवियस वीडियो में बताया हुआ है। अगर आपने अभी तक वीडियो को नहीं देखा है, जो इसका सेट 12 है उसको जाके ज़रूर देखिएगा। वहाँ पे हमने कनिष्क से रिलेटेड क्वेश्चन को कवर कराया है। तो इन्हें सेकेंड अशोका कहा जाता था और इनके टाइम पे ही फोर्थ बुद्धिस्ट काउंसिल को हेल्ड किया गया था इन कश्मीर। ओके, तो कश्मीर में ये कहाँ पे हुआ था? ये हुआ था कुंडलवाना में। कुंडलवाना नाम की जगह पर फोर्थ बुद्धिस्ट काउंसिल को करवाया गया था under the patronage of Kanishka. काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। अगला क्वेश्चन है, the first women to preside over the UN General Assembly. संयुक्त राष्ट्र महासभा की अध्यक्षता करने वाली पहली महिला कौन है? तो यूएन जनरल असेंबली को पहली बार प्रिसाइड, फर्स्ट वुमेन प्रिसाइड करी गई थी बाई विजय लक्ष्मी पंडित। बात करेंगे इनके बारे में। She was elected as the first women president of UNGA in 1953। तो 1953 में फर्स्ट वुमेन प्रेसिडेंट की तरह ये इलेक्ट हुई थी। She was overall eighth and only Indian to be elected as president of UNGA। तो पूरे वर्ल्ड में ये एट्थ पोजीशन में और इंडिया की ये सबसे पहली इलेक्टेड प्रेसिडेंट थी यूएनजीए की। और ये डॉटर हैं फॉर्मर आईएनसी प्रेसिडेंट मोतीलाल नेहरू और सिस्टर हैं जवाहरलाल नेहरू की। फ्रेंड्स, बात करें हम यूएनजीए के बारे में, यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली, तो इसको फॉर्म किया गया था यानी स्टैब्लिश किया गया था इन द ईयर 1945। बात करें इसकी हेडक्वार्टर की, तो हेडक्वार्टर लोकेटेड है यहाँ पर न्यूयॉर्क में, ठीक है। तो न्यूयॉर्क में लोकेटेड है यूएनजीए का हेडक्वार्टर। अगला question, who gave the concept of total revolution? संपूर्ण क्रांति का अवधारणा किसने दिया? तो संपूर्ण क्रांति यानी कि टोटल रिवॉल्यूशन का कॉन्सेप्ट दिया गया था ऑप्शन नंबर ए जयप्रकाश नारायण के द्वारा। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट हो जाता है इसका करेक्ट आंसर। बात करेंगे इनके बारे में, जेपी नारायण को लोक नायक के नाम से जाना जाता था। लोक नायक इनका ही एक और नाम था। इन्हें hero of quit India movement भी कहा जाता है, राइट, ये भी इम्पॉर्टेंट है। और इसके साथ संपूर्ण क्रांति, आपने सुना होगा ये स्लोगन संपूर्ण क्रांति, ओके, तो ये स्लोगन को भी दिया गया है भाई जयप्रकाश नारायण, राइट। अगला क्वेश्चन है आपका, Kolattam and Choliya are the dance form of which two states? Kolattam और छोलिया किस दो राज्य के नृत्य रूप हैं? तो देखिए फ्रेंड्स, कोलाटम आंध्र प्रदेश का और छोलिया डांस होता है उत्तर प्रदेश का। तो ऑप्शन नंबर बी हो जाता है इसका करेक्ट आंसर, राइट। तो बात करें केरला का क्लासिकल डांस कौन सा है, तो केरला का क्लासिकल डांस डांस हो जाता है कथकली, ओके, कथकली यहाँ की क्लासिकल डांस है। इसके साथ मोहिनीअट्टम, ये यहाँ की क्लासिकल डांसेस हैं। बात करें तमिलनाडु की, तो तमिलनाडु की भरतनाट्यम यहाँ की क्लासिकल डांसेस हैं, राइट। तो ये हो गए यहाँ पर। और आंध्र प्रदेश की क्लासिकल डांस का नाम क्या है? ये है कुचिपुड़ी। फ्रेंड्स, ये जो सीरीज़ चल रही है यहाँ पर मैंने हर एक वीडियो में आपको डिफरेंट फोक डांसेस के बारे में बताया है। हमने डिफरेंट डिफरेंट वीडियोज़ में कुछ कुछ को यहाँ पर कवर करते हुए चला है, तो आपने प्रीवियस सीरीज़ को नहीं देखा है तो उनको भी ज़रूर देखिए। क्यों अगला है आपका question, which among the following is a folk dance of India. इनमें से आपको बताना है निम्नलिखित में से कौन सा भारत का एक लोक नृत्य है। तो इनमें से इंडिया का एक फोक डांस है, इसमें से गरबा। इसके अलावा बाकी सारे क्या हैं? क्लासिकल डांसेज हैं। अभी अभी हमने डिस्कस किया क्लासिकल डांसेस के बारे में, तो ये सब हैं क्लासिकल डांसेज ऑफ इंडिया और ये है फोक डांस। गरबा एक फोक डांस है। तो फ्रेंड्स बात करते हैं यहाँ पर गरबा के अलावा गुजरात से फोक डांसेज हैं टिप्पणी और डांडिया, राइट। इनको भी यहाँ पर आपको याद रखना है। तो टिप्पणी, डांडिया और गरबा फोक डांस है गुजरात का। गरबा भी गुजरात का एक फोक डांस है, राइट। मोहिनीअट्टम केरला का है, कथकली भी केरला का है और मणिपुरी है मणिपुर स्टेट का क्लासिकल डांस। तो ये तीन हो गए क्लासिकल डांस और ये हो गया फोक डांस, राइट। अगला क्वेश्चन है आपका friends, which one of the following is a green house gas. निम्नलिखित में से कौन सा एक ग्रीन हाउस गैस है? तो इनमें से ग्रीन हाउस गैस है option number C carbon dioxide, बाकी सारे ग्रीन हाउस गैस नहीं है। अगला question friends, which of the following is the lowest atmospheric layer. निम्नलिखित में से कौन सी सबसे निचली वायुमंडलीय परत है? तो इनमें से लोएस्ट एटमॉस्फेरिक लेयर, देखिए इमेज यहाँ पर हमने आपके लिए इमेज भी लगाया है, यहाँ पे देखिए लोएस्ट जो है ट्रोपोस्फियर।
और लास्ट में यानी कि हाईएस्ट अगर बोला जाए तो ये है एक्सोस्फीयर। तो ट्रोपोस्फीयर लोएस्ट और एक्सोस्फीयर यहाँ का लास्ट एटमॉस्फेरिक लेयर है। तो इसका करेक्ट आंसर, क्योंकि यहाँ पे लोएस्ट पूछा गया है, तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। अगर आपसे लास्ट पूछा जाता तो इसका आंसर हो जाता एक्सोस्फीयर, राइट। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स आपका, which is the second nearest star to the earth after the sun. तो सूर्य के बाद पृथ्वी का दूसरा निकटतम तारा कौन सा है? तो सूर्य के बाद यानी कि सन के बाद अर्थ का नियरेस्ट स्टार है अल्फा सेंचुरी। तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन है, the pass located in Himachal Pradesh is, कौन सा दर्रा हिमाचल प्रदेश में स्थित है? तो इनमें से हिमाचल प्रदेश में स्थित है option number A Shipki La pass. तो ये लोकेटेड है हिमाचल प्रदेश में। फ्रेंड्स बात करें बाकी यहाँ पे पासेस की, तो जोजिला पास लोकेटेड है लद्दाख में, ओके। नाथुला पास लोकेटेड है सिक्किम में और जेलपेला पास भी लोकेटेड है सिक्किम में, ओके। तो ये हो गए डिफरेंट पासेस। अगला क्वेश्चन है, which from the following is the busiest ocean trade route. निम्नलिखित में से कौन सा सबसे व्यस्त समुद्री व्यापार मार्ग है? तो इनमें से सबसे बिजिएस्ट ओशनिक ट्रेड रूट है option number B North Atlantic oceanic trade route, right. ये क्वेश्चन एग्जाम में देखा गया है फ्रेंड्स, इसलिए मैंने आपके लिए ये क्वेश्चन को यहाँ पर इंक्लूड किया है, तो इसको याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, who was the first Indian governor of the Reserve Bank of India. भारतीय रिजर्व बैंक के पहले भारतीय गवर्नर कौन थे? तो फर्स्ट इंडियन गवर्नर पूछा जा रहा है आपसे, ठीक है। तो यहाँ पर first Indian governor of Reserve Bank of India थे सी डी देशमुख। तो ऑप्शन नंबर ए हो जाता है इसका करेक्ट आंसर। फ्रेंड्स बात करते हैं आरबीआई के बारे में, तो इसका फुल फॉर्म है Reserve Bank of India. Establish इसको किया गया है फर्स्ट अप्रैल 1935 को। हेडक्वार्टर इसका मुंबई में है और इसको स्टैब्लिश किया गया था बाय हिल्टन यंग कमीशन। ये आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगर आपसे पूछा जाए कि आरबीआई को स्टैब्लिश किस कमीशन के द्वारा किया गया है, तो इसको स्टैब्लिश किया गया है बाय हिल्टन यंग कमीशन। और इसके फर्स्ट गवर्नर, यहाँ पे आपसे इंडियन नहीं बोला जा रहा है, first governor of Reserve Bank of India थे ऑसबॉर्न स्मिथ और फर्स्ट इंडियन गवर्नर रहे हैं सी डी देशमुख। तो आई होप आपको ये सब क्लियर है। फ्रेंड्स बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। Which of the following is not a method of estimating national income. निम्नलिखित में से कौन सी राष्ट्रीय आय का अनुमान लगाने की विधि नहीं है? तो इनमें से एस्टिमेट करने के लिए नेशनल इनकम को प्रॉफिट मेथड को यूज़ नहीं किया जाता है। तो ऑप्शन नंबर सी हो जाता है इसका करेक्ट आंसर। फ्रेंड्स अगला question, Veeranatyam is a famous ritual dance of which of the following states. Veeranatyam निम्नलिखित में से किस राज्य का प्रसिद्ध अनुष्ठान है, नृत्य है? तो वीरनाट्यम इनमें से एक फेमस रिचुअल डांस है आंध्र प्रदेश का। इसके बाद बात करें यहाँ पे आंध्र प्रदेश से रिलेटेड इंपॉर्टेंट डांस फॉर्म्स की, तो यहाँ पर इसका कुचिपुड़ी क्लासिकल डांस फॉर्म है, राइट। तो इसको याद रखिएगा। और फ्रेंड्स साथ में बात कर लेते हैं यहाँ पर कुचिपुड़ी से रिलेटेड एक्सपोनेंट्स की। तो देखिए हमने पहले भी आपको पढ़ाया है, फिर भी एक बार जस्ट रिवाइज कर लीजिए। राजा एंड राधा रेड्डी, ये फेमस एक्सपोनेंट्स हैं कुचिपुड़ी की। इसके बाद यामिनी रेड्डी, ये भी कुचिपुड़ी से एसोसिएटेड है। कौशल्या रेड्डी, भावना रेड्डी, ये सारे जो हैं लोग यहाँ पर एसोसिएटेड हैं कुचिपुड़ी से, राइट। तो आपको ये सब याद रखना है। इसके साथ एक और फेमस यहाँ पर है वेम्पाती चिन्ना सत्यम, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, सबसे ज़्यादा यहाँ पर इसे ही पूछा जाता है। वेम्पाती चिन्ना सत्यम जो है फेमस एक्सपोनेंट है कुचिपुड़ी डांस फॉर्म के, राइट। और वीरानाट्यम यहाँ का एक फेमस रिचुअल डांस है। अगला क्वेश्चन है, which of the following lakes is not located in Kerala. निम्नलिखित में से कौन सी झील केरल में स्थित नहीं है? तो इनमें से केरल में स्थित नहीं है option number B Kolleru lake. और कोलेरू लेक कहाँ पर स्थित है? तो ये लोकेटेड है आंध्र प्रदेश में, ओके। और बाकी जो Ashtamudi lake, Akkulam lake, Vembanad lake located है केरला में। फ्रेंड्स, आपका अगला क्वेश्चन है, which of the following acid is found in spinach. निम्नलिखित में से कौन सा अम्ल पालक में पाया जाता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो देखिए थोड़ा सा अलग सा क्वेश्चन है ये आपके लिए। इनमें से स्पिनच में कौन सा एसिड पाया जाता है? तो स्पिनच में पाया जाता है ऑक्सैलिक एसिड। तो ऑक्सैलिक एसिड स्पिनच के अलावा और कहाँ पे पाया जाता है? ये पाया जाता है टोमेटो में, राइट। तो टोमेटो में होता है यहाँ पर ऑक्सैलिक एसिड, ओके। बात करें टार्टरिक एसिड की, तो ये पाया जाता है टैमरिंड में, ये है मेन यहाँ पर। इसके अलावा ग्रेप्स में भी पाया जाता है टार्टरिक एसिड। सिट्रिक एसिड पाया जाता है लेमन में। मेथेनॉइक एसिड जो है ये पाया जाता है, इसको फॉर्मिक एसिड भी कहा जाता है। पहले ये तो आप ये देख लीजिए, फॉर्मिक एसिड को ही मेथेनॉइक एसिड कहते हैं। और ये जो एंट बाइट होती है ना, इसमें पाई जाती है। तो ये हो गया डिफरेंट यहाँ पर एसिड्स और उसके सोर्सेस। अगला क्वेश्चन है, with reference to the constitution of India which one of the following pairs is not matched. तो भारत के संविधान के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? तो आपको बताना है इनमें से कौन सा करेक्ट नहीं है। तो फ्रेंड्स, ऐसा ही क्वेश्चन मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में बताया था, कॉन्करेंट लिस्ट, स्टेट लिस्ट और एक होता है यूनियन लिस्ट। तो आपको बताना है इनमें से कौन सा सही है और कौन सा नहीं है। तो देखिए फॉरेस्ट के बारे में कॉन्करेंट लिस्ट में ही बात की जाती है। स्टॉक एक्सचेंज कॉन्करेंट लिस्ट में नहीं आता, ये एक यूनियन लिस्ट में आता है। पोस्ट ऑफिस सेविंग्स जो है ये यूनियन लिस्ट में आती हैं, पब्लिक हेल्थ स्टेट लिस्ट में आती है, राइट। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर गलत है। तो देखिए यहाँ पर आपके लिए पूरा एक प्रॉपर लिस्ट है। यूनियन लिस्ट में आता है defence, banking, currency, foreign affairs और कम्युनिकेशन। स्टेट लिस्ट में आता है पुलिस, ट्रेड, एग्रीकल्चर और इरिगेशन। और कॉन्करेंट लिस्ट जहाँ पर both central government and state government मिल के लॉज बनाती हैं, इसमें आता है education, forest, trade, marriage, adoption and succession, right. तो ये है डिफरेंट लिस्ट ऑफ गवर्नमेंट। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की, which among the following Harappa site is not located in Gujarat. निम्नलिखित में से कौन सा हड़प्पा स्थल गुजरात में स्थित नहीं है? तो इनमें से ऑप्शन नंबर डी बनावली स्थित नहीं है गुजरात में।
तो बनावली है कहाँ पर? तो ये सिचुएटेड है हरियाणा में। ओके फ्रेंड्स, बाकी सारे जो हैं ये अभी फ़िलहाल पाए जाते हैं गुजरात में। ओके, अगला क्वेश्चन है, who is the author of the autobiography the Indian struggle. तो आत्मकथा द इंडियन स्ट्रगल के लेखक कौन है? तो ये लिखा गया है, तो ये ऑटोबायोग्राफी है किसकी? सुभाष चंद्र बोस की। काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है ये क्वेश्चन आपके लिए। फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन है, one byte is equal to, तो एक बाइट किसके बराबर होता है? तो कंप्यूटर का क्वेश्चन भी आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैंने आपके लिए कंप्यूटर क्वेश्चंस को भी यहाँ पर इंक्लूड किया हुआ है। तो देखिए वन बाइट किसके इक्वल होता है आपको बताना है। बहुत ही जनरल सा क्वेश्चन है बट काफ़ी इंपॉर्टेंट है, लोग बहुत कंफ्यूज होते हैं। तो वन बाइट में होते हैं एट बिट्स। तो बात करेंगे हम सारे यहाँ पर, वन निबल जो होता है फोर बिट के बराबर होता है, one byte equal to eight bits होता है, one K B one zero two four bytes, इसी तरीके से M B one M B होता है one zero two four K B, और इसी तरीके से ये चलता जाता है। तो अगला क्वेश्चन है, A T M is the abbreviation for, A T M का संक्षिप्त रूप क्या है आपको बताना है। तो ए टी एम का यहाँ पर फुल फॉर्म होता है ऑटोमेटेड टेलर मशीन। तो ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर है। अगला question, Sunda strait lies between, Sunda जलडमरू मध्य किसके बीच में स्थित है? तो Sunda strait lies between option number C Java and Sumatra island. तो आप यहाँ पे देख सकते हैं ये है जावा आइलैंड और ये है सुमात्रा आइलैंड, और इसके बीच में ही लोकेटेड है सुंडा स्ट्रेट, राइट। तो ये है आपके लिए यहाँ पर ये क्वेश्चन। अगला question, quartz is made of, quartz किससे बना होता है? तो क्वार्ट्ज बना होता है यहाँ पर सोडियम सिलिकेट का। तो ऑप्शन नंबर डी हो जाता है इसका करेक्ट आंसर। तो फ्रेंड्स देखिए क्वार्ट्ज जो होता है डिफरेंट फॉर्म्स में अवेलेबल होता है अर्थ क्रस्ट में। तो इसका एक और जो फॉर्म है ये है सोडियम सिलिकेट। तो दोनों थोड़े थोड़े अलग हैं। तो बात करेंगे हम क्वार्ट्ज की, तो इसका जो केमिकल फार्मूला है ये होता है एस आई ओ टू और इसका केमिकल नेम होता है सिलिकॉन डाइऑक्साइड। तो आपसे डायरेक्टली पूछा जा सकता है कि क्वार्ट्ज का केमिकल नेम क्या है, तो इसका केमिकल नेम जो होता है ये होता है सिलिकॉन डाइऑक्साइड। आपको कंफ्यूज यहाँ नहीं होना, ये सिलिकॉन ऑक्साइड नहीं है, ये सिलिकॉन डाइऑक्साइड है, राइट। इसके बाद बात करेंगे सोडियम सिलिकेट के बारे में, तो इसका यहाँ पर केमिकल फार्मूला होता है N A two S I O three. तो इसको भी आप याद रखें, ये एक डिफरेंट फॉर्म है क्वार्ट्ज का। ओके, अगला क्वेश्चन है, right to privacy comes under, तो निजता का अधिकार किसके अंतर्गत आता है? तो राइट टू प्राइवेसी आता है अंडर, तो ऑप्शन नंबर इसका करेक्ट हो जाएगा article number twenty one, option number C. Friends बात करेंगे बाकी यहाँ पे ऑप्शंस हैं उनके बारे में, तो देख लीजिए आर्टिकल नाइनटीन जो है ये बात करता है फ्रीडम ऑफ स्पीच के बारे में, ठीक है। आर्टिकल ट्वेंटी बात करता है protection in respect to conviction, okay, ये हो जाता है आर्टिकल ट्वेंटी।
बात करेंगे आर्टिकल 18, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, अबॉलिशन ऑफ टाइटल्स के लिए आर्टिकल 18 दिया गया है, राइट। तो ये हो गए हमारे सारे यहाँ पर इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स। तो तीनों आपको यहाँ पर, चारों को यहाँ पर अच्छे से याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, under which article of the constitution can an individual move to the Supreme Courts directly in case of any violation of fundamental rights. तो संविधान के किस अनुच्छेद के तहत कोई व्यक्ति मौलिक अधिकारों के उल्लंघन की स्थिति में सीधे सर्वोच्च न्यायालय जा सकता है? तो फंडामेंटल राइट्स के वायलेशन में कोई भी इंडिविजुअल सुप्रीम कोर्ट डायरेक्टली जा सकता है, ये दिया गया है आर्टिकल नंबर 32 में। तो ऑप्शन नंबर ए हो जाता है इसका करेक्ट आंसर। फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन है, which of the following metals has the maximum thermal conductivity. किस धातु में अधिकतम तापीय चालकता होती है? तो इनमें से मैक्सिमम थर्मल कंडक्टिविटी होती है, केमिस्ट्री का ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा करेक्ट आंसर। तो सिल्वर में होती है मैक्सिमम थर्मल कंडक्टिविटी। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे बात करेंगे थर्मल कंडक्टिविटी होता क्या है। तो देखिए, thermal conductivity refers to the ability of given material to conduct और ट्रांसफ़र हीट। तो किसी भी एक मटेरियल की ट्रांसफ़र करने हीट की प्रॉपर्टी को कहते हैं थर्मल कंडक्टिविटी। और लीस्ट कंडक्टिविटी किसकी होती है? ये होती है एयर की। ओके, अगला क्वेश्चन है, BCG is a vaccine meant for protection against which of the following diseases. BCG निम्नलिखित में से किस बीमारी के सुरक्षा के लिए बनाए जाने वाला टीका है? तो बीसीजी वैक्सीन बनाया गया है फॉर ट्यूबरकुलोसिस। फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन है आपका, the branch of economics that focuses on the behaviour of overall economy is known as. अर्थशास्त्र की वह शाखा जो समग्र अर्थव्यवस्था के व्यवहार पर ध्यान केंद्रित करती है क्या कहलाती है? तो इसे कहा जाता है मैक्रो इकोनॉमिक्स। ओके, तो फ्रेंड्स, आगे जाने से पहले मैं आपको बता दूं कि हमारी जो पेड पीडीएफ की वेबसाइट है, मैं आपको यहाँ पे मेंशन कर रही हूँ W W W dot Ravi books P D F dot com. तो ये हमारी पेड पीडीएफ की वेबसाइट है। तो यहाँ पर आपको रवि सर की ऑल सब्जेक्ट current affairs और जीके की PDF both in Hindi and English medium मिल जाएगी, राइट। तो अगर आप बाय करना चाहें तो इस वेबसाइट को नोट कर लीजिए और ज़रूर विजिट करें हमारे वेबसाइट को। ओके, तो देख लीजिए माइक्रो इकोनॉमिक्स क्या होता है। अभी हमने पढ़ा मैक्रो इकोनॉमिक्स। यहाँ पे क्या हो रहा था, ये फोकस कर रहा था ओवरऑल बिहेवियर, इकोनॉमी के ओवरऑल बिहेवियर के बारे में। अब बात करते हैं माइक्रो इकोनॉमिक्स के बारे में। Micro economics is called as the price theory. It studies the behaviour of individual consumer producers etcetera. It explains consumption, production, allocation and pricing of goods. ठीक है, तो ये स्टडी करता है इंडिविजुअल कंज्यूमर। ओके फ्रेंड्स, आपका अगला क्वेश्चन है, which of the following is not a computer network. निम्नलिखित में से कौन सा एक कंप्यूटर नेटवर्क नहीं है? तो इनमें से पर्सनल नेटवर्क कोई भी कंप्यूटर नेटवर्क नहीं है। तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। अगला क्वेश्चन आपका, In which of the following styles of dance the story theme is always taken from Mahabharata and Ramayana? निम्नलिखित में से किस नृत्य शैली की में कहानी विषय हमेशा महाभारत और रामायण से लिया जाता है? तो स्टोरी थीम हमेशा महाभारत और रामायण से लिया जाता है इन भरतनाट्यम। तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। Which national park is located in the Andaman and Nicobar Island known for its unique marine biodiversity? तो कौन सा राष्ट्रीय उद्यान अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में स्थित है और अपनी अद्वितीय समुद्री जैव विविधता के लिए जाना जाता है? तो अंडमान एंड निकोबार में लोकेटेड है नेशनल पार्क जिसका नाम है कैम्पबेल बे नेशनल पार्क। तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा करेक्ट आंसर। फ्रेंड्स, बात करेंगे बाकी ऑप्शंस की। काजीरंगा नेशनल पार्क लोकेटेड है असम में। बात करें सिमलीपाल नेशनल पार्क की तो ये लोकेटेड है उड़ीसा में और भिटारनिका नेशनल पार्क लोकेटेड है उड़ीसा में, राइट। तो ये हो गए डिफरेंट नेशनल पार्क्स जो कि आपके लिए इंपॉर्टेंट है। बात करेंगे अब जो भी नेशनल पार्क्स लोकेटेड हैं इन अंडमान एंड निकोबार, तो देख लीजिए यहाँ पर प्रॉपर लिस्ट दी है हमने आपके लिए। South Button in Island National Park, Saddle Peak National Park, Rani Jhansi Marine National Park, North Button National Park, Mount Harriet National Park, Middle Button National Park, Mahatma Gandhi Marine National Park, Galathea National Park और कैम्पबेल बे नेशनल पार्क। तो ये सारे नेशनल पार्क्स लोकेटेड हैं अंडमान एंड निकोबार आइलैंड्स में। तो आपको यहाँ पर सारे देख लेने हैं। तो देख लीजिए यहाँ पे तो आपको normally south button, north button और मिडिल बटन नॉर्मली याद हो जाएगा, बाकी आपको जस्ट एक बार रिवाइज कर लेना है। ओके, अगला क्वेश्चन है, in which state is the Hornbill Festival a celebration of cultural heritage of various tribes held annually? तो विभिन्न जनजातियों की सांस्कृतिक विरासत का उत्सव हॉर्नबिल महोत्सव किस राज्य में प्रतिवर्ष आयोजित किया जाता है? तो हॉर्नबिल महोत्सव को प्रतिवर्ष मनाया जाता है नागालैंड में। फ्रेंड्स, बात करें यहाँ से एक और इम्पॉर्टेंट फेस्टिवल की तो ये है मोआत्सु फेस्टिवल। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है नागालैंड स्टेट से। अगला question, World No Tobacco Day is observed on. विश्व तंबाकू निषेध दिवस कब मनाया जाता है? तो वर्ल्ड नो टोबैको डे को ऑब्जर्व किया जाता है थर्टी फर्स्ट मई को। तो ऑप्शन नंबर ए हो जाता है इसका करेक्ट आंसर। बात करें थीम की 2023 की तो ये है grow food not tobacco, right. तो ये है इसका 2023 का थीम। अगला question, free throw is associated with. Free throw किससे संबंधित है? तो फ्री थ्रो जो है ये एसोसिएटेड है बास्केटबॉल गेम से। तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा करेक्ट आंसर। बात करते हैं बास्केटबॉल की इंपॉर्टेंट टर्मिनोलॉजीज़ की। Free throw, common foul, underhead, technical foul और ओवरहेड। तो ये सारे हैं important terms related to basketball. Okay, अगला क्वेश्चन है, World Trade Organization was started in the year. विश्व व्यापार संगठन की शुरुआत किस वर्ष में की गई थी? ये हाल ही में एक एग्जाम में पूछा गया था। तो देखिए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी 1995। ओके, तो बात करेंगे यहाँ पर वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन की। स्टैब्लिशमेंट इसकी हुई थी फर्स्ट जनवरी 1995 को। हेडक्वार्टर इसका जेनेवा स्विट्ज़रलैंड में है और टोटल यहाँ पर 164 देश यहाँ पर शामिल हैं। इसके जो जनरल सेक्रेटरी हैं वो है नगोजी ओकोन्जो इविएला। ओके, अगला question, who has written the book the White Castle? The White Castle नामक पुस्तक किसने लिखी है? तो द वाइट कैसल नामक पुस्तक को लिखा गया है बाई ओहरान पामुक। ओके, अगला question, who is called as father of Indian archaeology? भारतीय पुरातत्व का जनक किसे कहा जाता है? तो फादर ऑफ इंडियन आर्कियोलॉजी कहा जाता है अलेक्जेंडर कनिंघम को। तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका बिल्कुल सही आंसर। और ये आप इसको डबल टिक कर लीजिए क्योंकि काफ़ी इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को डिस्कस करेंगे। First director general of archaeology survey of India थे Alexander Cunningham. He was appointed as the first archaeological surveyor from December 1861। तो ये दिसंबर 1861 में अपॉइंट किए गए थे as the archaeological surveyor. Friends, आपका अगला क्वेश्चन है, which one of the following pairs is not correctly matched? निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा सही सुमेलित नहीं है? तो देखिए लैंग्वेजेस के बारे में दिया गया है एट्थ शेड्यूल में, ये बिल्कुल सही है। सेकेंड वाला the forms of oath and affirmations दिया है सेकेंड शेड्यूल में, ये गलत है यहाँ पर। Allocation of seats in the council of states, ये बिल्कुल सही है। Provision as to disqualification on the ground of defection, ये भी यहाँ पर टेंथ शेड्यूल में दिया है और ये एकदम सही है। बात करेंगे बी ऑप्शन की, तो देखिए यहाँ पर ये गलत दिया हुआ है। Forms of oaths and affirmation जो है ये दिया गया है थर्ड शेड्यूल में, ठीक है। और सेकेंड शेड्यूल में क्या दिया हुआ है, ये दिया गया है सैलरी ऑफ प्रेसिडेंट, इसके बाद जजेस, इसके बारे में दिया गया है सेकेंड शेड्यूल में। तो ये हो गया इसका correct answer option number B, right. अगला question, Sheikh Chilli's tomb is located in which of the following city? Sheikh Chillies का मकबरा निम्नलिखित में से किस देश में मौजूद है? तो ये मौजूद है कुरुक्षेत्र में। अगला question, national pollution prevention day is observed on, राष्ट्रीय प्रदूषण निवारण दिवस कब मनाया जाता है? तो नेशनल पॉल्यूशन प्रिवेंशन डे को मनाया जाता है दिसंबर सेकेंड को, राइट। तो बात करेंगे इसे क्यों ऐसा मनाया जाता है, तो देखिए सेकेंड दिसंबर 1984 को एक बहुत ही बड़ी ट्रेजेडी हुई थी जिसका नाम है भोपाल गैस ट्रेजेडी। तो इसमें क्या हुआ था, मिथाइल आइसोसाइनाइड नाम का केमिकल हो गया था, ठीक है। तो ये काफ़ी टॉक्सिक केमिकल होता है जो वहाँ से लीक हो गया था, तो इसीलिए यहाँ पर बनाया जाता है नेशनल पॉल्यूशन प्रिवेंशन डे, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर बात करते हैं इसके बारे में। The main objective is to make people aware and spread awareness in the industries that cause various pollution like water, air, soil and noise and affect the environment and obviously health. तो the day is observe to honour the lives lost because of Bhopal gas tragedy. तो जैसे मैंने आपको प्रीवियस स्लाइड में बताया, तो जो भी लाइफ्स लॉस्ट हुई थी ड्यूरिंग भोपाल गैस ट्रेजेडी, उनके ऑनर में मनाया जाता है नेशनल पॉल्यूशन कंट्रोल डे।
अगला क्वेश्चन है, which city is also known as Detroit of India? किस शहर को भारत का डेट्रॉइट भी कहा जाता है? तो डेट्रॉइट ऑफ इंडिया कहा जाता है यहाँ पर। ऑप्शन नंबर हो जाएगा सी, चेन्नई। अगला question, the Imperial Bank of India after its nationalisation came to be known as. राष्ट्रीयकरण के बाद इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया को इस नाम से जाना जाने लग गया। तो देखिए, after nationalisation Imperial Bank of India का नाम कर दिया गया स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। तो ऑप्शन नंबर बी हो गया इसका करेक्ट आंसर। बात करते हैं इसके बारे में, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया इसको स्टैब्लिश किया गया है द फर्स्ट जुलाई 1955 को। हेडक्वार्टर मुंबई है। चेयरपर्सन है इसके दिनेश कुमार खारा और एसबीआई डे को मनाया जाता है फर्स्ट जुलाई को। तो ये हो गया एसबीआई से जुड़े हुए काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। अगला क्वेश्चन, सेबी यानी कि Security and Exchange Board of India is a, तो भारतीय प्रतिभूति एवं विनिमय बोर्ड एक क्या है? तो देखिए ये एक रेगुलेटरी बॉडी है। तो ऑप्शन नंबर बी हो जाता है इसका करेक्ट आंसर। बात करेंगे इसके बारे में, तो देख लीजिए इसको स्टैब्लिशमेंट की गई थी अप्रैल 98 में, बट इसको स्टैट्यूटरी स्टेटस दिया गया था 1992 में। हेडक्वार्टर अगेन इसका मुंबई में लोकेटेड है। चेयरपर्सन है इसकी माधवी पुरी बुच। ओके, अगला question, rubber plantations are found in, rubber का बागान कहाँ पर पाया जाता है? तो रबर प्लांटेशन को पाया जाता है इक्वेटोरियल रीजन्स में। तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। फ्रेंड्स, आपका अगला क्वेश्चन है, instrument used for measuring areas on map is called. मानचित्र पर क्षेत्रफल मापने के लिए प्रयोग किया जाने वाला उपकरण क्या कहलाता है? Instrument used for measuring areas on map कहा जाता है प्लानीमीटर को। तो ऑप्शन नंबर ए है इसका करेक्ट आंसर। तो देखिए आपको कंफ्यूज नहीं होना है, कार्टोग्राफी अलग चीज़ होती है। इसमें क्या होता है, कार्टोग्राफर वो कहलाते हैं जो मैप्स को ड्रॉ करते हैं, तो वो एक अलग चीज़ है। और प्लानीमीटर में मैप के जो एरियाज हैं उसको मेज़र किया जाता है, राइट। अगला क्वेश्चन है, which article of the constitution deals with money bill. संविधान का कौन सा अनुच्छेद धन विधेयक से संबंधित है? तो मनी बिल से एसोसिएटेड है आर्टिकल नंबर 110। तो ऑप्शन नंबर बी हो जाता है इसका करेक्ट आंसर। अगला question, who founded the Republican Party of India. Republican Party of India की स्थापना किसने की है? तो रिपब्लिकन पार्टी ऑफ इंडिया की स्थापना करी गई है by doctor B R Ambedkar. तो ऑप्शन नंबर सी है इसका करेक्ट आंसर। फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन, तो अगले क्वेश्चन में जाने से पहले देख लीजिए, on 30 September 1956 B R Ambedkar had announced the establishment of Republican Party of India by dismissing the Schedule Caste Federation. तो शेड्यूल कास्ट फेडरेशन को हटा करके बी आर अंबेडकर ने स्टैब्लिश किया था यहाँ पर रिपब्लिक पार्टी ऑफ इंडिया को, राइट। अगला क्वेश्चन है, Bihu is a festival that is observed in. तो बिहू एक त्यौहार है जो कहाँ मनाया जाता है? तो बिहू मनाया जाता है असम राज्य में। तो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी। तो बात करेंगे यहाँ पर फेस्टिवल रिलेटेड टू असम की। तो देखिए बिहू, बायशागु, अली आय लिगांग, बायखो, रोंगकेर, रजनी गबरा हरनी, बोहागियू बिशु, अम्बुबाची मेला और जोनबिल मेला। तो ये सारे डिफरेंट फेस्टिवल्स हैं असम के। ओके, तो फ्रेंड्स आपका लास्ट क्वेश्चन है ये। तो देखिए, who among the following is not a Bharatanatyam dancer, निम्नलिखित में से कौन भरतनाट्यम नर्तक नहीं है? तो देखिए यहाँ पर लीला सैमसन, सोनल मानसिंह, सितारा देवी और गीता रामचंद्रन में से भरतनाट्यम डांसर नहीं है सितारा देवी। ये किससे एसोसिएटेड है? ये कथक डांसर है, ना कि भरतनाट्यम डांसर। तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। ओके, तो फ्रेंड्स ये थे हमारे सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस इस वीडियो में। तो आपका एक छोटा सा टेस्ट जैसे मैंने आपको बताया था। तो देखिए आपका पहला क्वेश्चन है, the Saka era commencing from A D seventy eight was founded by. तो सेवेंटी एट ईस्वी से प्रारंभ होने वाले शक युग की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? इसका आंसर आपको हमें कमेंट सेक्शन में देना है। तो ज़रूर कमेंट करके बताएं कि साका एरा को फाउंड किसने किया था। ओके, अगला क्वेश्चन है आपका, Veeranatyam is a famous ritual dance of which of the following state. Veeranatyam निम्नलिखित में से किस राज्य का प्रसिद्ध अनुष्ठान नृत्य है? ये भी आपको हमें कमेंट सेक्शन में बताना है। ओके, तो फ्रेंड्स ये था हमारा आज का लास्ट क्वेश्चन। इसके साथ मैंने जैसे आपको बताया हमारी पेड PDF की वेबसाइट यहाँ नीचे भी मेंशन है, देख लीजिए W W W dot Ravi books P D F dot com. तो यहाँ से जा कर के आप पी डी एफ्स को और ई बुक्स को बाय कर सकते हैं। ओके, तो फ्रेंड्स आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा है। वीडियो अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर करिएगा। इसके साथ वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। तो मिलते हैं एक और इम्पॉर्टेंट टॉपिक के साथ अगले वीडियो में। Until then thank you, have a nice day.